नमस्कार, मैं नवनीत त्रिपाठी स्वागत करता हूं आप सबका अपने YouTube channel Dynamic Education पे। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि CENTRAL_UNIVERSITY OF SOUTH BIHAR ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट नोटिस जारी किया है एग्ज़ाम से रिलेटेड। तो आज हम बात करेंगे उसके बारे में, जिसमें हम बताएंगे कि एग्ज़ाम कैसे होगा, रजिस्टर कैसे करेंगे आप एग्ज़ाम के लिए, और हॉस्टल क्या चार्जेस होंगे, हॉस्टल के लिए कैसे रजिस्टर करना है, और सबसे इम्पोर्टेंट कि डॉक्यूमेंट verification के लिए कौन-कौन से documents आपको लेके आने होंगे, क्योंकि जितने भी न्यू स्टूडेंट्स प्रोविजनली admitted हुए हैं यूनिवर्सिटी में, उन सब का physical verification होगा, उनको रिपोर्ट करना होगा। जो documents आज हम बताएंगे उन सभी documents को लेके, इसके बारे में भी नोटिस अपडेट किया गया है वेबसाइट पे। तो आइए उस नोटिस के बारे में जानते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट तो ये है कि आपका एग्ज़ाम offline मोड में होगा, जो कि 10 मार्च से शुरू होगा। अब किसका एग्ज़ाम कब से शुरू होगा, मतलब कोर्स वाइज वो नोटिस बहुत जल्द वेबसाइट पे रिवील किया जाएगा 25 तारीख के पहले ही। और साथ ही एक और चीज़ इम्पोर्टेंट है जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, आप सभी को मैंडेटरी रजिस्टर करना है ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए। जो offline एग्ज़ाम होगा उसके लिए आपको ये जो लिंक दिख रहा है, इस लिंक पे आपको ऑनलाइन रजिस्टर करना होगा बिफोर 25 फरवरी, यानी कि 25 फरवरी से पहले पहले आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपको एग्ज़ाम में नहीं बैठने दिया जाएगा। You will not be permitted to appear in the examination without completion of registration process for examination. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए आप 25 फरवरी से पहले रजिस्टर कर लें एग्ज़ाम के लिए। और जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो हॉस्टल फैसिलिटी है, इसके लिए भी आपको बताना पड़ेगा, रजिस्टर करना पड़ेगा, और उसके लिए ऑनलाइन आपको SBI e collect के थ्रू पेमेंट करना पड़ेगा 2000, जो कि फिक्स चार्जेस हैं, 2000 for accommodation in the hostel. अगर आप हॉस्टल लेना चाहते हैं तो ये आपके ऊपर है कि आप हॉस्टल लेने के लिए इच्छुक हैं या नहीं, आप उसके लिए रजिस्टर कर रहे हैं कि नहीं। और इसके साथ ही ये बहुत ही अच्छे से बता दिया गया है कि आपको एडिशनली मेस फैसिलिटीज़ के लिए चार्ज देना होगा। अगर आप 25 दिन स्टे करते हैं तो 2100, अगर 15 दिन स्टे करते हैं तो 1500, और वैसे ही अगर आप 10 दिन स्टे करते हैं तो 840 रुपीज़, जो कि चौरासी रुपीज़ पर डे के हिसाब से लिया जा रहा है। और ये मेस का भी जो फ़ी है आपको ऑनलाइन ही पेड करना है। तो ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए कि mess fee अलग से लगेगा, आपको हॉस्टल फ़ी के साथ ही आपको mess fee भी देना पड़ेगा। अभी तक बहुत सारे बच्चों के क्वेरीज आ रहे थे कि हॉस्टल फ़ी, mess fee तो ये नोटिस में बहुत अच्छे से बता दिया गया है। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपको Hostel वैकेट कर देने होंगे एग्ज़ाम खत्म होने के 24 घंटे के अंदर। आइए अब बात करते हैं कौन-कौन से मैंडेटरी documents और सर्टिफिकेट्स physical verification के लिए रिक्वायर्ड हैं, उनके बारे में हम जानते हैं, जो कि एनेक्सचर वन ए में दिया गया। जो आपने इनरोलमेंट फॉर्म फिल्ड किया है उसकी एक कॉपी लगेगी and print out of course selection sheet आपने किया होगा फ्रॉम समर्थ पोर्टल, ये जो वेबसाइट दिखा रहा है इस पर आपने किया होगा। तो जो अभी तक आप किए हुए हैं ऑनलाइन उन सारी चीज़ों को आपको लेके आना है। और ये original copy hall ticket and C U C T twenty twenty application form ये आपको लेके आना है original copy. Identify card number यानी कि एनेक्सचर फोर में दिया हुआ है कि आपका जो भी आइडेंटिफाई कार्ड फॉर्म होगा वो आप लेके आएंगे, आपने फिल किया होगा एनेक्सचर फॉर्म जो भी आपको बताया जा रहे थे लगातार हमारे चैनल से अगर आप जुड़े होंगे तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, आपको सारी चीज़ें बताई जा चुकी हैं। बस यहाँ पे आपको एक बार फिर से सारी चीज़ों को रिफ्रेश कर दिया जा रहा है। और इसके साथ ही ये आपको पता है कि रैगिंग वाला जिसके बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पिछले वीडियोज़ में ये आपको बहुत ही अच्छे से बताया गया था कि कैसे एंटी रैगिंग वाले फॉर्म को रजिस्टर करना है, कैसे फिल करना है, कैसे अंडरटेकिंग देना है, स्टेप वाइज सारी चीज़ें आपको बताई जा चुकी हैं हमारे चैनल पे ठीक पिछले ही वीडियोज़ में। और इसके साथ ही ये जो टेन कॉपीज़ है recent passport size colour photograph, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये आपको लेके आना होगा। और जो भी the candidate student is also required produce all original copies of marksheet, आपकी सभी ओरिजिनल कॉपीज़ होनी चाहिए टेंथ ट्वेल्थ के, ग्रेजुएशन के, पोस्ट ग्रेजुएशन के और जो भी examination इक्विवेलेंट examination का है। और साथ ही age proof, date of birth and of of the candidate for physical verification. तो ये सब सारी चीज़ें हैं आपको लेके आनी है। इसके साथ ही आपको original migration, transfer, character, fitness certificate और उसके साथ ही self attested photo copies should be submitted at the time of verification. तो ये सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपीज भी आपको सबमिट करने पड़ेंगे। और character certificate must be issued from the head of institution last standard. ये आपको पता होगा कि जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है आपने जो भी पिछला इंस्टीट्यूशन अटेंड किया होगा वहीं से आपको इशू किया जाएगा जो वहाँ के हेड होंगे। और fitness certificate issued by registered medical practitioner, ये आपको पता ही है। और ट्रांसफर और migration certificate from head of institution and university last attended. तो माइग्रेशन और कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट जो आपने लास्ट अटेंड किया है वहीं से मिल जाएगा। और जिन्होंने अपना qualifying examination prior to 2020 must produce the gap certificate. Gap certificate आपको भी प्रोवाइड कराने होंगे। Non judicial stamp paper of R S hundred only, ये भी इसमें लिखा जा चुका है कैसे क्या क्या करना है। और जिन्होंने क्वालिफाइंग EXAMINATION को पास किया है 2020 में और not in a position to submit the migration certificate at the time of physical verification should submit the same as early as possible but their semester examination result will not be declared. तो ये आपको कर देने हैं, अगर ऐसा नहीं करते हैं तो आपका सेमेस्टर EXAMINATION रिजल्ट को नहीं डिक्लेयर किया जाएगा। तो इसलिए जो भी documents आपने अभी तक रखे हुए हैं अपने पास, उनका ओरिजिनल कॉपी लाइए, फोटो कॉपी लाइए, सेल्फ अटेस्टेड लाइए, उसको सबमिट कीजिए। अब अलग-अलग कैटेगरीज के लिए क्या-क्या डिमांड है इसके बारे में देख लेते हैं। S C S T candidates के लिए attested copy of SC/ST certificate in the prescribed format issued by an officer not below the rank of magistrate। इसमें सब कुछ डिटेल्स में बता दिया गया है। ओबीसी कैंडिडेट के लिए आपको ओबीसी सर्टिफिकेट लेके आना होगा, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या deputy commissioner in the government of India prescribed format, ये सब आपको फॉर्मेट बताया जा चुका है। ऑल्सो ब्रिंग इनकम सर्टिफिकेट भी आपको लेके आने हैं। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए इनकम और asset certificate issued by and one of the following authorities in the prescribed format as given below shall only be accepted as proof of candidates claim as belonging to EWS। अब इसमें से किसी का भी उसमें अटेस्टेड होना चाहिए, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का हो, मजिस्ट्रेट का हो, कलेक्टर, कलेक्टर का हो, डिप्यूटी कमिश्नर का हो, एडिशनल डिप्यूटी कमिश्नर, तो ये सारी चीज़ें इसमें बता दी गई है। Chief presidency magistrate, revenue officer, not below the rank of tehsildar, sub divisional officer, तो ये सारे ऑप्शन हैं, कहीं से अभी आप अटेस्टेड करा सकते हैं। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट इशूड होना चाहिए, कॉम्पिटेंट मेडिकल अथॉरिटी उसमें इंडिकेट करें नेचर और extent including percentage of physical disability in support of their claim. तो आप जो भी क्लेम कर रहे हैं उसके सपोर्ट में आपको मेडिकल सर्टिफिकेट कितना परसेंटेज ये सब आपको लेके जाना होगा। इनकम सर्टिफिकेट भी इंपॉर्टेंट है, बीपीएल सर्टिफिकेट इफ एप्लीकेबल। तो सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि ये जितने भी documents हैं आपको लेके आने हैं फिजिकली जब आपका verification होगा। तो ये जो भी मैंडेटरी documents हैं आपको पहले ही बताया जा चुका है, फिर एक बार बता दिया जा रहा है, तो इसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज आपको एग्ज़ाम से भी वंचित कर दिया जा सकता है और साथ ही आपका admission भी कैंसिल किया जा सकता है। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखें। और बाकी आपको एग्ज़ाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, और बहुत जल्द हम सी यू सी ई टी से रिलेटेड जो भी जानकारी होगी अपने चैनल पे आपको पहुंचाएंगे और जितनी कोशिश होगी हम हेल्प करेंगे। और तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए। धन्यवाद।